Rakshabandhan तीज त्यौहार पर घेवर तो चलता ही है तो घेवर सभी को पसंद आता है। इसको क्यों ना हम घर पर बनाएँ, जो इतना टेस्टी बनकर तैयार होगा, बहुत इजी है इसको बनाना। ना कोई इसमें ज़्यादा मेहनत है और ना ही ज़्यादा झंझट है। मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी आपको इस रेसिपी के बारे में पता लगेगा। आप क्या करते हैं कि जो छोटे व्यूअर्स होते हैं, उनके व्यूज़ कम आते हैं तो उन वीडियो को आप नहीं देखते हैं। अगर आप उन वीडियो को देखेंगे तो आपको ये वीडियो भी बहुत अच्छे लगेंगे। इसलिए आप इन वीडियो को पूरा देखिए, आपको पूरी रेसिपी तभी पता पड़ेगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताया कीजिए कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी और आप कहाँ से देख रहे हैं। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। मेरे वीडियो को आप लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड और फैमिली में शेयर कीजिएगा। तो चलिए इसको हम बनाना शुरू करते हैं और बहुत कम सामान में बनकर ये तैयार हो जाता है। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे, उसमें हम तीन चम्मच भर के देसी घी लेंगे। आप देसी घी का ही इस्तेमाल करें, तभी हमारा घेवर बहुत अच्छा बाज़ार से भी टेस्टी बनकर तैयार होता है। और इसमें हम तीन चार आइस क्यूब डाल देंगे। तो आप इसमें तीन चार आइस क्यूब डालकर इसे चम्मच की सहायता से या विस्कर की सहायता से या फिर हाथ से, जैसे आपको सहूलियत लगे आप उस हिसाब से इसको इस तरीके से मिक्स करते जाइए। तो आप देखेंगे थोड़ी ही देर में जो हमारा घी है वो काफ़ी हल्का हो जाएगा और देखने में बिल्कुल वाइट हो जाएगा। तो आप देखिए, अगर आपसे चम्मच से नहीं हो पा रहा है तो हाथ से कर सकते हैं। मैंने इसको हाथ से ही किया है बाद में, तभी ये बहुत आसानी से और बहुत जल्दी हो जाता है। देखिए काफ़ी सॉफ्ट हो गया है, एकदम मक्खन जैसा बन गया है। अब इसमें जो हमने आइस क्यूब डाले थे उनको हम निकाल देते हैं। ये देखिए, अब इसमें हम एक कप भर के मैदा डालेंगे। हम एक कप मैदे से बना रहे हैं। अब इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो देखिए, हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है, लेकिन अभी इसमें हमें एक चीज़ और डालनी है। तो देखिए, जो हलवाई लोग डालते हैं वो उसका एक सीक्रेट होता है, तो वो सीक्रेट मैं आपको बता रही हूँ। इसमें एक चम्मच भर के हम बेसन डालेंगे, बस एक ही चम्मच डालना है, इससे ज़्यादा हमें इसमें बेसन नहीं डालना है। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे, जिससे इसमें किसी तरह के कोई लम्स वगैरह नहीं रहें। इसका हमें बहुत ध्यान रखना है, तभी हमारा घेवर बहुत अच्छा बनकर तैयार होगा। अब इसमें हम एकदम चिल्ड पानी लेंगे, बर फ्रिज का निकला हुआ, और उसमें हमने कुछ आइस क्यूब डाल ली है। थोड़ा थोड़ा करते हुए हम इसमें डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे। थोड़ा थोड़ा करते हुए हम इसमें डालेंगे तो इससे इसमें लम्स नहीं बनेंगे। अगर आप एक साथ सारा पानी डाल देंगे तो इसमें लम्स बन जाते हैं। और इसको हम इस तरीके से मिक्स करते जाएंगे।
पानी की आप चिंता ना करें, पानी इसमें ज़्यादा ही पड़ता है। तो देखिए हमारा इसमें एक भी लम्स नहीं बना है और इसकी आप देखिए कितना हमने इसको पतला रखा है। इसमें पानी ज़्यादा लगता है। आप देख सकते हैं इसको हमने कितना पतला बनाया हुआ है। अभी इसमें हमें पानी और डालना है तो इसमें हमने कुछ पानी और डाला है। पानी हमें ठंडे का ही इस्तेमाल करना है, तभी हमारा Ghevar बहुत अच्छा बनकर तैयार होगा। अब देखिए हमने जो इसको बनाया है घोल को किस तरीके का है, चमचे पर बिल्कुल भी लकीर नहीं बन रही है, सिर्फ एक चमचे पर कोट हो रहा है, इतना पतला हमें करना है। और एक कटोरे में हम आइस क्यूब डाल लेंगे और उस कटोरे के ऊपर इस कटोरे को हम रख देंगे। इसे बैटर को हमें ठंडा ही रखना है। तो देखिए इसको हमें बिल्कुल गर्म नहीं होने देना है। अब इसमें हम एक सीक्रेट और डालेंगे, वो है एक चम्मच भर के नींबू का रस। आप इसको ज़रूर डालें, बिल्कुल भी स्किप ना करें, तभी हमारा Ghevar बहुत अच्छा जालीदार बनेगा। तो देखिए ये हमारा ठंडा है। अब घी हमने गर्म करने रख दिया है। आप घी में, ऑयल में या वनस्पति घी में किसी में भी बना सकते हैं। बस एक बात का ध्यान रखना है कि घी हमारा काफ़ी गर्म होना चाहिए, तभी हमारा Ghevar अच्छा बनेगा। जैसे ही आप इसमें डालेंगे काफ़ी सारे बबल्स आएंगे और देखिए जब बबल्स इसमें से थोड़े ठंडे हो जाएंगे तब इसमें हम दूसरी बार डालेंगे। हमें एक साथ ज़्यादा बैटर को नहीं डालना है। तो देखिए इसको हम थोड़ा-थोड़ा, जो छोटी वाली खाने की चम्मच होती है हमारी, उतना ही उतना हम लेंगे और इसमें हम ऊपर से ऊंचाई से डालेंगे, इसको पास से नहीं डालते हैं। अब ये देखिए आप कितनी जल्दी इसमें झाग बनते हैं और कितनी जल्दी इसमें झाग शांत हो जाते हैं। जब इस तरीके से हम इसमें डालेंगे तो इसमें जो जाली पड़ेगी बहुत अच्छी पड़ेगी। आपको जितना मोटा पतला Ghevar बनाकर तैयार करना है तो उतनी बार इसमें आप थोड़ा-थोड़ा करते हुए डालते जाइए, उतना ही हमारा मोटा Ghevar बनकर तैयार होगा। तो आप देख सकते हैं गैस की फ्लेम को हमें बिल्कुल भी कम नहीं करना है, फुल गैस की फ्लेम पर ही इसको हमें बनाना है। बीच में आपको लगे कि छेद हमारा ख़त्म होता जा रहा है तो उसको हम चाकू या किसी करछली की सहायता से थोड़ा सा हम हिला देंगे तो छेद हमारा वापस हो जाएगा और इसी में ही हम डालते जाएंगे। गैस की फ्लेम को हम तेज़ रखेंगे और डालना बंद कर देंगे और देखेंगे थोड़ी ही देर बाद ये थोड़ा अंदर से हमें ब्राउन सा नज़र आने लगेगा। तो हम इसको करछली से या चाकू से थोड़ा सा साइड से छुड़ा देंगे और इसको हम अंदर प्रेस कर देंगे। तो जो ऊपर वाइट दिखाई दे रहा है वो भी जब ऑयल में अच्छे से डूब जाएगा तो उसमें भी एकदम अच्छा ब्राउन कलर आ जाएगा। तो देखिए आप थोड़ी ही देर में देखेंगे हमारा Ghevar के ऊपर पूरा अच्छे से ब्राउन कलर आ गया है। जितना डार्क आपको कलर चाहिए है उतना कलर आप डार्क कर सकते हैं। तो देखिए मैंने इसका इस तरीके से कलर ले आया है और इसको हम किसी करछली, चमचे या लकड़ी के झारे की तरह तरफ़ से पक लेंगे और इसको छेद में डालकर इसको उठा लेंगे। तो इस तरीके से हमारा Ghevar आसानी से निकल जाएगा और इसको हम इस तरीके से पकड़ेंगे तो नीचे जो ऑयल है वो इस तरीके से इसमें से सारा निकल जाएगा। तो देखिए हमारा Ghevar कितना अच्छा जालीदार बनकर तैयार हुआ है। इसको अब हम एक चलनी के ऊपर खड़ा रख देंगे जिससे इसमें एक्स्ट्रा जो भी ऑयल होगा वो निकलेगा। अब इस झारी को हम एक कटोरी के ऊपर रख देंगे तो पूरा इसमें से निकल जाएगा। इसी तरीके से हम सारे अपने Ghevar बनाकर तैयार कर लेंगे। अब इसके लिए हम रबड़ी बनाएँगे। तो हम एक कढ़ाई रख देंगे गैस पे, उसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे और कढ़ाई को हम हिला देंगे जिससे पानी इसमें चारों तरफ लग जाएगा तो दूध हमारा चिपकेगा नहीं। इसके लिए मैंने आधा लीटर फुल क्रीम दूध लिया है। आप चाहें तो टोन मिल्क भी ले सकते हैं और रबड़ी आपको अगर ज़्यादा बनानी है तो दूध और ज़्यादा लीजिएगा। इसको हम गर्म करने रख देंगे और बीच-बीच में हम इसे हिलाते रहेंगे। तो देखेंगे जब तक ये हमारा बॉईल नहीं हो जाता तब तक इसको हम इस तरीके से चलाएंगे। देखिए दूध में उबाली आ गई है। इसको हम इसी तरीके से चलाते रहेंगे जब तक हमारे दूध की क्वांटिटी आधी नहीं हो जाती है। तो देखेंगे थोड़ी देर में हमारे दूध की जो क्वांटिटी है वो आधी हो गई है। मैंने आपको रबड़ी बनाना बहुत जल्दी में बता रही हूँ, वैसे मैंने इसकी वीडियो अपलोड करी हुई है जिसे आप देख सकते हैं। तो देखिए हमने इसको अच्छे से उबाल लिया है और दूध हमारा आधा हो गया है। आसपास की मलाई हमने स्क्रब करके इसमें डाल दी है। अब इसमें हम दो से तीन चम्मच भर के चीनी डालेंगे। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा मीठा करना है तो उस हिसाब से भी आप इसमें चीनी डाल सकते हैं। तो चीनी हम इसमें घुलने तक इसको इसी तरीके से हिलाते रहेंगे और इसमें कुछ हम थोड़ी ड्राई फ्रूट की कतरन डाल देंगे इस समय पर। तो ड्राई फ्रूट की कतरन भी ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें वरना आप इसको स्किप कर सकते हैं। और इसमें हम थोड़ी सी कुटी हुई इलायची डाल देंगे, इससे इसका टेस्ट बढ़ जाएगा। तो देखिए रबड़ी हमारी बनकर तैयार हो गई है। हमें इससे ज़्यादा नहीं पकानी है क्योंकि जब हम इसे फ्रिज में रखेंगे तो ये और अधिक गाढ़ी हो जाएगी। तो देखिए रबड़ी हमारी बन गई है। गैस की फ्लेम को बंद कर देती हूँ। कटोरी में निकाल कर इसे हम फ्रिज में रख देते हैं। रबड़ी देखिए हमने निकाल कर रख दी थी और काफ़ी अच्छी हमारी ठंडी भी हो गई है। तो देखेंगे आप हमारी रबड़ी इस तरीके से, मैंने इसमें थोड़ा सा दूध डाला था, ये थोड़ी गाढ़ी हो गई थी तो मैंने इसको थोड़ा पतला किया है। अब देखेंगे हमने जो चाशनी बनाई हुई इसके लिए चाशनी भी चाहिए होती है। अगर आप एक कप चीनी ले रहे हैं तो आधा कप उसमें पानी डालकर उसको अच्छे से थोड़ा बॉईल कर लीजिए। बस हमें कोई इसमें तार वाली चाशनी नहीं बनानी है, मेरे पास रखी हुई थी इसलिए मैंने नहीं बनाई है। इस तरीके से हमारी चाशनी बन जाएगी। अब Ghevar एक प्लेट के ऊपर रखेंगे, उसमें हम इस तरीके से थोड़ी-थोड़ी करते हुए चाशनी डालेंगे। मैंने इसमें ऑरेंज कलर डाला है क्योंकि मैंने इसको दूसरे काम के लिए बनाई थी। आप इसके लिए बिना ऑरेंज कलर की भी चाशनी बना सकते हैं और इस तरह के अगर ऑरेंज भी बनाएंगे तो भी ये चल जाएगी। किसी भी तरीके से आप चाशनी बना सकते हैं। अब इसके ऊपर हम थोड़ी सी जो रबड़ी है वो इस तरीके से हम लगा देंगे। रबड़ी से Ghevar हमारा खाने में बहुत अच्छा लगता है। आप बिना रबड़ी के भी घेवर खा सकते हैं तो भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। मार्केट में दोनों तरह का घेवर मिलता है तो मैंने आपको दोनों तरह का घेवर बनाना बता दिया है। आप जैसा चाहें वैसा आप घेवर बना सकते हैं। rakshabandhan तीज पर हमारे यहाँ पर जो हमारे फेस्टिवल में जो मिठाई बनती है वो घेवर ही बनाई जाती है। घेवर हमारे यहाँ की ख़ास रेसिपी है जो तीज त्यौहार पर बनाई जाती है। मार्केट में तो बहुत महंगा मिलता है, आप घर पर बहुत सस्ते में और बहुत आसानी से पंद्रह मिनट में आप घेवर बनाकर तैयार कर सकते हैं। ना इसमें ज़्यादा सामान लगता है और ना ही इसमें ज़्यादा समय लगता है। तो इसके ऊपर आप जितनी रबड़ी डालना चाहते हैं आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी डाल सकते हैं। तो देखिए हमने इसको रबड़ी से कोट कर दिया है और इसके ऊपर हम कुछ ड्राई फ्रूट लगा रहे हैं। ड्राई फ्रूट आप अपनी पसंद के कोई से भी लगा सकते हैं या आप इसके ऊपर ड्राई फ्रूट की कतरन भी लगा सकते हैं। मैंने इसके ऊपर कुछ काजू लगा दिए हैं और इसके ऊपर कुछ मैंने टूटी फूटी लगा दी है। आप चाहें तो ड्राई फ्रूट की कतरन लगा दीजिए या फिर रोज़ जो सूखा हुआ होता है वो भी आप इसके ऊपर लगा सकते हैं, तब भी हमारा घेवर देखने में और खाने में बहुत अच्छा लगता है। आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है और आप कहाँ से देख रहे हैं मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरे वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और लाइक करना मत भूलिएगा। तो देखिए हमारा घेवर कितना अच्छा बना हुआ है, आपको कट करके भी बता सकते हैं। इतनी अच्छी जाली है इस पर और इतना टेस्टी बना हुआ है कि मार्केट का घेवर भी इसके आगे आपको फीका लगेगा। तो आप इस तरीके से इस तीज त्यौहार पर, rakshabandhan पर इस घेवर की रेसिपी को घर में ही बनाइए और इन्जॉय कीजिए। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी, नई वीडियो के साथ। बाय बाय, राम राम जी।